हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स खास गर्मियों को दूर भगाने के लिए मैं एकदम ठंडी ठंडी टेस्टी हेल्दी रिफ्रेशिंग सी ड्रिंक की रेसिपी को आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और इस ड्रिंक को बनाने के लिए आज मैंने एक डिफरेंट से और ख़ास तरीके का फ्लेवर भी रेडी किया है, जिसका टेस्ट इस ड्रिंक में बहुत ही लाजवाब सा आता है। आज जो हम कंसनट्रेटेड सिरप इसका बनाएँगे उसे भी आप आराम से दो महीने तक स्टोर कर सकते हैं और जब चाहे इस ड्रिंक को बना सकते हैं। आप इसका एक ग्लास भी पी लेंगे तो आपकी पूरी बॉडी के अंदर एनर्जी आ जाएगी, आपकी इम्यूनिटी भी स्ट्रांग होगी और इस ड्रिंक को छोटे बच्चे और साथ ही बड़े भी पी सकते हैं। इसको बनाने के लिए बहुत ज़्यादा समय भी नहीं लगता और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ ये बन करके रेडी हो जाती है। तो बहुत ही लाजवाब सी रेसिपी है, आइए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए चार ग्लास इस ड्रिंक के बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक लीटर दूध लिया है। आप कोई भी दूध ले सकते हैं, गाय का, भैंस का या पैकेट वाला। इसमें से देखिए मैंने चार टेबलस्पून दूध बाहर निकाल लिया एक बाउल में और इस बाउल के दूध के अंदर अब हम दो टेबलस्पून भर करके कस्टर्ड पाउडर ऐड करेंगे। आपके पास जो भी फ्लेवर वाला कस्टर्ड पाउडर हो आप वो ऐड कर सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब जो हमने दूध लिया है एक पैन में उसे हम बॉईल करेंगे। तो एकदम तेज आंच पर पहले तो हम इसे एक बॉईल आने तक पकाएंगे। जैसे ही इसके अंदर एक उबाल आ जाएगा हम अपनी गैस को धीरे कर देंगे। और अब इसके अंदर जो हमने कस्टर्ड और दूध को मिला करके एक मिक्सचर तैयार किया है उसे हम ऐड करेंगे। मैं एक साथ ऐड नहीं कर रही हूँ, थोड़ा-थोड़ा करके ही ऐड कर रही हूँ ताकि इसके अंदर लम्स ना पड़े। और इसे डाल करके अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स इसके अंदर हम दो टेबलस्पून भर करके चीनी डालेंगे। ये शरबत के लिए, ड्रिंक के लिए तो काफ़ी कम चीनी है, लेकिन हम शुगर बाद में भी ऐड करेंगे, इसीलिए हम अभी इतना ही ऐड कर रहे हैं। और धीमी आंच पर इसे तीन से चार मिनट तक हम फिर से पकाएंगे। तीन से चार मिनट के बाद जैसे ही इसमें काफ़ी बॉयल आ जाएंगे आप देखेंगे इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी गाढ़ी थिक हो जाएगी। बस हमें यही चाहिए था। और अब हम गैस को ऑफ करके इसके अंदर कुछ पिस्ता और बादाम की कतरन भी ऐड कर देंगे। और अब इसे गैस से उतार करके हम रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए ऐसे ही रख देंगे। तो जब तक ये ठंडा हो रहा है हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए थोड़े से गर्म दूध के अंदर मैं यहाँ केसर ऐड कर रही हूँ ताकि हमें केसर वाला दूध मिल जाए। दूध आप थोड़ा सा गुनगुना लीजिएगा। तो इसे डाल करके हम साइड में रख देते हैं। अब हम लेंगे एक मिक्सर जार और उसके अंदर सात से आठ डालेंगे छोटी वाली इलायची और इसके अंदर दो टेबलस्पून भर करके हम डालेंगे चीनी और इसे मिक्सर में अच्छे से पीस लेंगे। इस तरीके से हमें इलायची का एक बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर चीनी के संग मिल जाएगा। इलायची को अगर हम ऐसे ही पीसेंगे तो वो काफ़ी दिक्कत देती है, तो आप चीनी के साथ उसे पीसिएगा। यहाँ पर देखिए मैंने हाफ कप बादाम लिए हैं जिसे मैंने दो घंटे पहले ही पानी में भिगोया था और मैंने इनके देखिए छिलके भी उतार लिए हैं। अब उसी मिक्सर जार के अंदर हम ये बादाम ऐड करेंगे, साथ ही आधा कप पानी हम और ऐड कर देंगे और इसका एकदम फाइन और स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। हम ड्रिंक बना रहे हैं उसके लिए इसका फाइन होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ देखिए एकदम फाइन पेस्ट रेडी हो गया है। अब इस बादाम के पेस्ट को हम अपने एक फ्राइंग पैन में ऐड करेंगे। हमने पेस्ट को पीसते समय आधा कप पानी डाला था।
तो यहाँ पर मैं लगभग वन फोर्थ कप पानी और ऐड कर रही हूँ मिक्सर जार के अंदर डाल करके और इसके अंदर हम आधा कप ही चीनी डाल देंगे। साथ ही जो हमने इलायची का पाउडर बना के रखा है चीनी के साथ वो भी ऐड कर देंगे। केसर वाला दूध भी रेडी हो गया है, इसे भी इसी मिक्सचर के अंदर ऐड कर देंगे। तो देखिए कितने सारे बढ़िया से फ्लेवर हमने इसमें ऐड किए हैं। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। थोड़ी सी ड्रिंक हमारी कलरफुल हो जाए उसके लिए मैं एक ड्रॉप यहाँ पर ऑरेंज कलर ऐड कर रही हूँ। आपके पास जो भी फूड कलर हो, चाहे लिक्विड हो, जेल कलर हो, पाउडर हो, आप वो ऐड कर सकते हैं। और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे गैस पर तीन से चार मिनट तक पकाएँगे। तो मैंने अभी मीडियम फ्लेम रखी है, जैसे इसमें एक बॉयल आएगा मैं गैस को एकदम धीमा कर दूंगी। आपको इसकी चाशनी नहीं बनानी, ना ही बहुत ज़्यादा थिक बनाना है, नहीं तो इसके अंदर क्रिस्टलाइजेशन हो जाएगा चीनी का। हमें बस इसका हल्का सा गाढ़ा होने तक इसे पकाना है। चेक करने के लिए आप चाहें तो छू करके इसे देख सकते हैं, हल्का सा चिपचिपापन आपके हाथों में महसूस होगा। बस इसी स्टेज पर आप इसे बंद कर दीजिएगा। इसको बनाने में अमूमन फ्रेंड्स तीन से चार मिनट लगते हैं। और जैसे ही गैस आप बंद कर दें, इसके अंदर क्रिस्टलाइजेशन बिल्कुल भी ना हो, उसके लिए मैं यहाँ पर हाफ टी स्पून नींबू का रस भी ऐड कर रही हूँ। और इसे अब हम गैस से उतार करके ठंडा करेंगे। अभी ये गर्म है इसलिए थोड़ा पतला है, ठंडा होने के बाद ये खुद ब खुद गाढ़ा हो जाएगा। तो लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया से और डिफरेंट से फ्लेवर वाला हमारा ये कंसनट्रेटेड सिरप रेडी है। इसे आप चाहें तो आराम से फ्रिज में रख करके दो से तीन महीने तक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर भी कर सकते हैं। चलिए अब बनाते हैं हम अपनी ड्रिंक को। हमारा जो ये पैन में दूध था वो भी अब पूरी तरीके से ठंडा हो गया है। तो इस कंसनट्रेटेड सिरप के हम तीन टेबलस्पून भर करके इसमें ऐड करेंगे। आपको अगर टेस्ट में कम लगता है तो आप इसकी मात्रा को बढ़ा भी सकते हैं और बचे हुए इस सिरप को आप चाहें तो फ्रिज में आराम से स्टोर कर सकते हैं। तो अभी के लिए देखिए मैंने तीन टेबलस्पून इसमें ऐड कर लिया है और बाकी के सिरप को मैं स्टोर कर लूँगी और इसे अच्छे से अब हम मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कस्टर्ड की वजह से हमारे दूध में हल्का येलोइश कलर था और हमारे सिरप से इसके अंदर एक ऑरेंज शेड आने से देखिए कितना प्यारा पीच शेड रेडी हुआ है। ये देखिए अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। थोड़ा सा और इसे अट्रैक्टिव लुक देने के लिए मैं यहाँ पर कुछ गुलाब की पंखुड़ियाँ भी ऐड कर रही हूँ। आप रोज़ वाटर भी चाहें तो इसमें ऐड कर सकते हैं, बट मुझे इलायची और आलमंड का ही फ्लेवर अच्छा लगता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही टेस्टी सी रिफ्रेशिंग सी ड्रिंक जो है बन करके रेडी है। बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है। जब आप इसे बनाएंगे तो खुद ही जान जाएंगे। चलिए इसे सर्व करते हैं। सर्व करने के लिए मैंने ये ग्लासेस लिए और धीरे-धीरे करके हम अपनी इस ड्रिंक को इसमें डालेंगे। आप चाहें तो इसमें आइस क्यूब्स भी ऐड कर सकते हैं। तो बच्चों को, बड़ों को, सभी को आप इसे पिला सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप दूध के अंदर कस्टर्ड पाउडर ऐड नहीं करना चाहते तो आप डायरेक्ट भी जो हमने कंसनट्रेटेड सिरप बनाया है उसको अपने बच्चों के दूध के अंदर एक एक टेबलस्पून डाल करके उन्हें दे सकते हैं। बहुत ही अच्छा रहेगा उनकी हेल्थ के लिए भी। और इसे सजाने के लिए थोड़ी सी और इसकी अट्रैक्टिव लुक देने के लिए मैं इसके ऊपर कुछ बादाम और पिस्ता के पीसेस भी स्प्रिंकल कर रही हूँ। तो लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही कम समय में और बहुत ही बढ़िया सी हमारी ड्रिंक जो है बन करके रेडी है। आप इसे मेरी रिक्वेस्ट पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद अपने एक्सपीरियंसेस, अपने अनुभव भी मेरे साथ शेयर कीजिएगा।
और आज की ये रेसिपी, आज का ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो, यूज़फुल लगा हो तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को SBSCRIBE करके साइड में दिया गया बेल आइकन तो ज़रूर दबाइएगा। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। ऐसी ही नई नई इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के साथ मैं फिर से मिलूंगी। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.